हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel STUDY MITRA में। तो कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, हम सभी जो है अष्टछाप के प्रमुख कवियों को देख रहे थे, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक नंददास जी को, कृष्णदास जी को, कुंभन दास जी को, परमानन्द दास जी को, इन सभी को देख चुके हैं। तो आज के जो हमारे कवि हैं, सबसे बड़े कवि, सबसे महान कवि भक्ति काल के, वह हैं सूरदास जी। इनके बारे में हम लोग जानेंगे। वैसे सूरदास के नाम से आप सभी बहुत अच्छे से परिचित हैं पहले से ही, लेकिन एक बार फिर से इनके बारे में हम लोग जानते हैं, इनके बारे में क्या विशेष बातें हैं उन सभी को जानेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए आइए जानते हैं। हिंदी साहित्य में भगवान श्री कृष्ण के अनन्य उपासक और ब्रज भाषा में श्रेष्ठ कवि महात्मा सूरदास हिंदी साहित्य के सूर्य माने जाते थे, माने जाते हैं भी। सूरदास जन्म से अंधे थे या नहीं, इसका अभी तक कोई प्रमाण नहीं मिल पाया है, लेकिन इनसे संबंधित एक कहानी है। वह कहानी यह है कि भगवान श्री कृष्ण इनकी भक्ति से इतने ज़्यादा प्रसन्न हो गए थे कि उन्होंने उनको दर्शन दिया था और उनसे कहा था कि वर मांगो, कुछ वर मांगो। तो सूरदास जी ने भगवान से कहा कि मुझे दृष्टिहीन कर दीजिए, यानी कि मुझे जो है ऐसा कर दीजिए कि मैं कुछ देख ना पाऊँ, क्योंकि अब आपके दर्शन हो गए हैं तो आपके दर्शन के अलावा और मैं किसी चीज़ की दर्शन करना ही नहीं चाहता हूँ, इसलिए मुझे दृष्टिहीन कर दीजिए। जो आपको मैंने एक बार देख लिया वही मेरे आँखों में बसकर रह जाए। ऐसी एक कहानी है, ऐसी एक मान्यता है। लेकिन ये कहानी सच है या नहीं ये हमें भी नहीं पता, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इनके जन्म से अंधे थे या फिर बाद में अंधे हुए थे, या एक विवाद का प्रश्न बना हुआ है। लेकिन ये कहानी चलती है, तो मैंने भी कहीं से सुनी है, तो मैं सोची कि आप लोगों को भी सुना दूं। तो आइए जानते हैं इन महान कवि यानी इस महान कवि सूरदास जी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। जन्मकाल, इनका जन्मकाल कब से माना जाता है? तो चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी। कब से माना जाता है? चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी। विक्रम संवत की दृष्टि से देखें तो पंद्रह सौ पैंतीस, पंद्रह सौ पैंतीस, ठीक है। जन्म स्थान इनका कहाँ माना जाता है? तो जन्म स्थान माना जाता है सीही और रुनकता, दोनों माना जाता है इनका जन्म स्थान। अब एक बात यहाँ पे दिमाग में उठ रही होगी, सीही और रुनकता दोनों जन्म स्थान है इनका। तो देखिए दोनों जन्म स्थान जो है, एक सीही जो है यह दिल्ली के निकट है और रुनकता जो है यह मथुरा के निकट है। दोनों को अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग ढंग से माना है। तो सीही को मानने वाले विद्वान थे डॉक्टर नागेंद्र और गणपति चंद्र गुप्त, ठीक है। और रुनकता को मानने वाले कौन-कौन थे? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर दास, हजारी प्रसाद द्विवेदी। और आधुनिक शोधों के अनुसार भी पता चलता है कि इनका जो जन्म स्थान था मथुरा के निकट रुनकता को ही माना जाता है।
अब एक बात और आपके मन में उठ रही होगी कि मैम अगर ऑप्शन में दोनों रहा, सीही भी रुनकता भी, तो सही हम किसे मानेंगे? तो सही आपको मानना है सीही को, है ना। अगर एग्जाम में पूछ दिया, परीक्षा में आ गया कि सूरदास का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है, तो आपको सीही में लगा के आना है सही टिक। इनके गुरु कौन थे? तो इनके गुरु थे वल्लभाचार्य जी। इनके गुरु कौन थे? वल्लभाचार्य जी। गुरु दीक्षा इन्होंने कब प्राप्त की थी? तो पंद्रह सौ नौ ईस्वी। कहाँ? पारसोली नामक गांव में। ठीक है, इनका मृत्यु काल का जो समय है वह क्या है? पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी। विक्रम संवत की दृष्टि से देखें तो सोलह सौ चालीस। मृत्यु स्थान भी इनका वही है, कहाँ? जहाँ पे इन्होंने दीक्षा लिया था, पारसोली नामक गांव में। अब आती है बात इनकी भक्ति पद्धति कैसी थी। इनकी भक्ति पद्धति कैसी थी तो देखते हैं। देखिए, ये प्रारंभ में दास एवं विनय भाव से लेखन कार्य करते थे, परंतु बाद में वल्लभाचार्य जी की आज्ञा से इन्होंने साख्य, वात्सल्य एवं मधुर भाव की पद्धति को अपनाया। पहले तो ये क्या करते थे, शुरुआत में दास एवं विनय भाव से पत्ती लेखन का कार्य करते थे, परंतु बाद में जब ये वल्लभाचार्य जी के संपर्क में आए, जब इन्होंने वल्लभाचार्य से दीक्षा लिया, उसके बाद वल्लभाचार्य जी की आज्ञा से इन्होंने साख्य, वात्सल्य एवं मधुर भाव पद्धति को अपनाया और इसी में इन्होंने रचना शुरू की। काव्य भाषा इनकी क्या मानी जाती है? तो काव्य भाषा इनकी ब्रज मानी जाती है। अब आती है बात इनकी प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है। तो इनकी प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है? तो देखिए, सूरदास जी सूरदास जी ने जो भी रचनाएं रची है तो उसके बारे में कहा जाता है कि टोटल जो है यानी कुल पच्चीस ग्रंथ है, जिसमें कि कुछ ही ग्रंथ उपलब्ध होते हैं। कुछ नामों से आप भी परिचित होंगे। वह नाम यह है सूरसागर, सूरसरावली, साहित्य लहरी, सूर पचीसी, सूर रामायण और सूरसाठी और राधा रसकेली। तो इसमें से सूरसागर, सूरसरावली, साहित्य लहरी, इन तीनों नाम से आप बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं। अब जान लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातें। तो सूरदास की रचनाओं का सर्वप्रथम संपादन जो हुआ था कोलकाता में सन 1841 ईस्वी में राग कल्पद्रुम नाम से हुआ था। ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। इनकी रचनाओं से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो भी हैं उनको भी हम लोग एक बार देखते हैं। सूरसागर, सूरसागर इनकी सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है। सूरीसागर इनकी सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है। दूसरा पॉइंट है इसमें कि इसका मुख्य आधार श्रीमद् भागवत पुराण, इसका मुख्य आधार क्या है? श्रीमद् भागवत पुराण का दसम स्कंध माना जाता है। किसका? सूरसागर का। बिल्कुल आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, सूरसागर में चार हजार नौ सौ छत्तीस पद हैं और बारह स्कंध हैं। ये हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में कि सूरसागर में कितने पद हैं और कितने स्कंध हैं, तो आपको ध्यान में रखना है चार हजार नौ सौ छत्तीस पद हैं और बारह स्कंध हैं। इसके दसवें स्कंध में सबसे ज़्यादा पद रचे गए हैं। ठीक है, इसके दसवें स्कंध में सबसे ज़्यादा पद रचे गए हैं।
डॉक्टर नागेंद्र ने इस रचना को अनुयुक्ति एवं उपालंभ काव्य कहकर पुकारा है। डॉक्टर नागेंद्र ने सूरसागर को क्या कहा है? अनुयुक्ति एवं उपालंभ काव्य कह के पुकारा है। ठीक है, इन बातों को भी आप ध्यान में रखेंगे। अब है साहित्य लहरी। तो साहित्य लहरी यह इनकी रीतिपरक काव्य माना जाता है। क्या माना जाता है? रीतिपरक काव्य है साहित्य लहरी। और इसमें जो है राधा कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया गया है। अलंकार निरूपण की दृष्टि से इस ग्रंथ को अत्यधिक महत्व दिया गया है। किसको? साहित्य लहरी को अलंकार निरूपण की दृष्टि से अत्यधिक महत्व दिया गया है और इसमें राधा कृष्ण की लीलाओं का वर्णन भी है। अब आती है बात सूरसरावली के बारे में। तो यह इनकी जो है क्या है, विवादित या कहें कि अप्रमाणिक रचना मानी जाती है। यहाँ पे अप्रमाणिक होनी चाहिए। सूरसरावली जो रचना है इनकी, यह अप्रमाणिक या कहें कि विवादित मानी जाती है। यहाँ पे अप्रमाणिक होगा। ठीक है, चलिए अब जान लेते हैं विशेष तथ्य क्या क्या है इनके बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ख़ास करके यूजीसी नेट एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसको ज़रूर देखेंगे हम लोग अच्छे से। चलिए विशेष तथ्य, सूरदास जी को खंजन नयन, वात्सल्य रस का सम्राट, पुष्टि मार्ग का जहाज आदि नामों से पुकारा जाता है। खंजन नयन, वात्सल्य रस का सम्राट और पुष्टि मार्ग का जहाज सूरदास जी को कहा जाता है, इन नामों से पुकारा जाता है। आचार्य शुक्ल ने इन्हें वात्सल्य रस का सम्राट एवं जीवनोत्सव का कवि कहा है। आचार्य शुक्ल ने इन्हें क्या कहा है? वात्सल्य रस का सम्राट एवं जीवनोत्सव का कवि कहा है। तो बिल्कुल दोनों बातों को आप ध्यान में रखेंगे। अगर प्रश्न में पूछ लिया गया है आपसे कि वात्सल्य रस का सम्राट किसने कहा है सूरदास जी को, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। हिंदी साहित्य में भ्रमर गीत काव्य परंपरा का प्रवर्तन सूरदास ने ही किया। हिंदी साहित्य में भ्रमर गीत काव्य परंपरा का प्रवर्तन करने वाले कवि कौन थे? तो सूरदास जी थे। भ्रमर गीत में कुल 700 पद हैं। कितने? 700 पद हैं। भ्रमर गीत को उपालंभ काव्य भी कहा जाता है। तो इसको भी आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे अच्छे से कि भ्रमर गीत को ही उपालंभ काव्य भी कहा जाता है। और आचार्य शुक्ल ने भ्रमर गीत को क्या कहा है? तो ध्वनि काव्य कहा है। आचार्य शुक्ल ने भ्रमर गीत को क्या कहा है? ध्वनि काव्य कहा है। कुछ आलोचकों के अनुसार यह कहा जाता है कि सूरदास जो जो थे वह क्या थे? चंद्रवरदाई के वंशज थे। कुछ आलोचक ऐसा मानते हैं कि सूरदास जी जो थे वह क्या थे? चंद्रवरदाई, जिसके बारे में हम लोग पढ़े हैं आदिकाल में, उनके वह वंशज माने जाते हैं। हिंदी साहित्य जगत में सूरदास जी को सूर्य के समान माना गया है। हिंदी साहित्य जगत में सूरदास जी को सूर्य के समान माना गया है।
गोस्वामी विट्ठल नाथ जी ने इनकी मृत्यु के समय इनको पुष्टि मार्ग का जहाज कह के पुकारा था। इनकी मृत्यु के समय उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा था कि पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, जो जाको कुछ लेना हो सो ले। ठीक है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइन है, बिल्कुल आप इसको अच्छे से ध्यान में रखेंगे क्योंकि ये नेट के एग्जाम में दो तीन बार पूछा जा चुका है कि गोस्वामी विट्ठल नाथ जी ने इनके मृत्यु के समय क्या कहा था। सूरदास जी को कहा था यह लोगों को संबोधित करते हुए कि पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, सो जाको कुछु कछु लेना हो सो लेओ। ठीक है, कौन कहा था? विट्ठल नाथ जी ने। अब देखिए सूरदास जी से संबंधित बहुत सारे विद्वानों ने अपने अपने कथन कहे हैं, तो मैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं उनको मैं ली हूँ। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र में जितना अधिक उद्घाटन सूर ने बंद आंखों से किया है उतना किसी और कवि ने नहीं की। ठीक है, कवि ने नहीं की है। इन क्षेत्रों का कोना कोना वो झाँक आए हैं। बहुत ही अच्छी, बहुत ही खूबसूरत सी पंक्तियां हैं ये। आचार्य रामचंद्र शुक्ल अपने इतिहास में लिखते हैं, कहते हैं वो कि सूरदास जी वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र में जितना अधिक उद्घाटन सूर ने अपनी बंद आंखों से किया है उतना किसी और कवि ने नहीं। इन क्षेत्रों का वह कोना कोना झाँक आए हैं। मैं दो दो बार रिपीट करती हूँ किसी लाइन को, तो मुझे लगता है कि सुन के भी आपको याद हो जाएगा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखेंगे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने क्या कहा है? इन्होंने कहा है कि सूरदास जब अपने विषय में वर्णन शुरू करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे दौड़ा करते हैं। उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है, संगीत के प्रवाह में कवि स्वयं वह बह जाता है। कितनी खूबसूरत पंक्तियां हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने जो लिखी है, ये भी बहुत ही अच्छी पंक्तियां हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी जो लिखा है वो भी बहुत ही अच्छी पंक्तियां हैं। मतलब सूरदास जी का इतना बड़ा स्थान है कृष्ण भक्ति शाखा में, कृष्ण प्रेम को लेके जो रचनाएं वो रचते थे, वात्सल्य श्रृंगार, उनके बारे में इतनी अच्छी बातें जो कही गई हैं इन विद्वानों के द्वारा, तो लगता है कि सच में वो महान कवि थे, सच में वो हिंदी साहित्य में सूर्य के समान थे। सूरदास के अंतिम पद निम्नलिखित हैं।
जो इस प्रकार से है। खंजन नयन रूप रस माते, अति से चारा चपल अंधियारे, पल पिंजरा न समाते। बहुत ही अच्छी पंक्तियां हैं ये, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो सूरदास जी के संबंध में ये थी महत्वपूर्ण बातें, महत्वपूर्ण तथ्य। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर दिल से पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और इसी तरह हमारे वीडियो को देखते रहें आप सभी, आप सभी का प्यार हमें मिलता रहे। मैं वीडियो अपलोड करती रहूँगी आप सभी के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।